साथियों, आप कोरोना वैस्विक महामारी उस पर पूरी दुनिया की स्थिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं। आप ये भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महामारी ने बिल्कुल बेबस कर दिया है। ऐसा नहीं है कि ये देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास संसाधनों की कमी है। लेकिन कोरोना वाइरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजुद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है। इन सभी तेशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है। और एक्सपर्ट्स भी यही कह रहे हैं कि इस वैश्वी महामारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोशल डिस्टंसिंग। सोशल डिस्टंसिंग यानी एक दूसरे से दूर रहना, अपने घरों में ही बंद रहना, कोरोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। कोरोना को फैलने से रोकना है, तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है, उस साइकिल को तोड़ना ही होगा। कुछ लोग इस गलत फहमी में है कि सोशल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए, बिमार लोगों के लिए आवशक है। ये सोचना सही नहीं, सोशल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए है, हर परिवार के लिए है, परिवार के हर सदस्ट के लिए है, प्रधान मंत्री के लिए भी है। कुछ लोगों की लापरवाही, कुछ लोगों की गलत सोच, आपको, आपके बच्चों को, आपके माता-पिता को, आपके परिवार को, आपके दोस्तों को, और आगे चल करके पुरे देश को, बहुत बड़ी मुश्किल में जोंग देंगी अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है और ये कीमत कितनी चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है